बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, सर्व सुंदर साथ की जय। डे सेवेंटी फोर्थ श्री सिंधी मंथन चौहत्तरवां दिन। कहती हैं इंद्रावती जी, मैं चुप भी नहीं रह सकती, क्योंकि चुप रहने का दिल करता है कि कुछ ना बोलूं, अब अपनी स्थिति के बारे में भी कुछ ना बोलूं, पर मैं चुप भी नहीं रह सकती क्योंकि आपकी प्रेरणा से मैं बोलने से बंधी हुई हूँ। ये जो स्वरूप है उनके अंदर विराजमान है पिया जी, कहते हैं मैं क्या करूं, मुझे बोलना ही पड़ेगा क्योंकि मैं बंधी हुई हूँ। तो अपनी, अपनी स्थिति से बाहर आकर डूबना चाह रही हैं, डूबे ही रहना चाह रही हैं, पर फिर भी इंद्रावती सखी को बोलना पड़ रहा है। किनके लिए बोलना पड़ रहा है सुंदर साथ जी? हम सब सुंदर साथ के लिए बोलती हैं, समय निकालती हैं, उसमें से कितना बड़ी ये उनकी कितनी बड़ी साधना है। और आज भी सतगुरु भी यही कर रहे हैं, बार बार डूबना चाहते हैं, फिर बाहर आते हैं, फिर चितवन करने साधना करने चले जाते हैं, कुछ टाइम रहते हैं, फिर हमारे लिए धनी उनको बाहर लेकर आते हैं कि जो जो तूने मुझसे लिया इनको बांट के आओ अभी, क्योंकि ये खुद तो कुछ कमाई नहीं कर पा रहे हैं, जो तूने कमाया वो इनको बांट के आ। इस प्रकार की मेहनत करते हुए हमारे सतगुरु के चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। आइए उनके ही शब्दों में जो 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 वो लेकर आते हैं उनके ही प्यारे शब्दों में श्री सिंधी जी, सिंधी जी माफ कीजिएगा, पिया जी की नासिका जी आपसे दूर हुए बहुत दिन हो गए थे। प्रणाम जी। धणी मुंहिंजी ॻाल्हियुनि जी से सब तोखे आए जाण, अव्वल विच आखिर लग तो डिनो अचे पाण। ये हमने किया था। कहते हैं आपको मेरी सभी बातों की पूर्ण रूप से, थोड़ी बहुत नहीं, पूर्ण रूप से खबर है। शुरू हो यानी परम धाम से सब स्टार्ट हुआ, मध्य यानी ब्रजरास, और फिर जागनी की सभी बातों की कौन कौन सी बोला उन्होंने, अव्वल विच आखिर, सबका आपको पता है। जो मुझे जानकारी जितनी है भी वो आपके देने से मुझे प्राप्त हुई है। ये जानकारी तो आपके देने से हुई है, और जितनी मुझे पता है वो आपको सारी की सारी पता है। पिया जी जितना आप देते हैं उतना उतना मिलता चला जाता है। ये कौन कह रहा है? जिनके अंदर प्रत्यक्ष पिया जी, अव्यक्त नहीं, व्यक्त स्वरूप में पिया जी की प्रत्यक्ष बैठक हो रही है, वो कह रही हैं। और हम सुंदर साथ ने तो दर्शन भी नहीं किए होते, प्रत्यक्षता तो बहुत दूर की बात है सुंदर साथ जी, फिर भी ऐसे लगता है कि ये सारा ज्ञान जैसे मेरा है। वो अहंकार आता ही तभी है सुंदर साथ जी। यहाँ इंद्रावती जी यही सिखा रही हैं कि जो बताया है, जो थोड़ा बहुत पता है वो आपके देने से मुझे पता लगा, और जो मुझे पता है उससे तो पूर्ण रूप से आपको पता, उससे तो कहीं ज्यादा, क्योंकि ये आ ही झरना तो आप हो ना, आपसे ही प्राप्त हो रही है। वो पूरा ज्ञान का प्रवाह आपके हृदय से बहकर मेरे दिल में आता जा रहा है। तो कभी भी ये ना समझें कि ये थोड़े दो शब्द आ भी गए हैं तो ये कोई हम बोल सकते, कोई नहीं बोल सकता। ये पिया कहलवाते हैं तो आते हैं, क्योंकि उनका ज्ञान, उनका इल्म का सागर वही दे सकते हैं, कोई नहीं। उसकी एक बूंद का करोड़वां हिस्सा देते हैं तो पिया देते हैं। जब ये बात समझ में आ जाएगी तो ये ज्ञान कभी अहंकार का कारण नहीं बन पाएगा। मेरा है ही नहीं तो मैं कैसे अहंकार कर सकती हूँ। इसलिए कभी भी, क्योंकि अहंकार युक्त जो ज्ञान होता है वो बहुत घातक होता है, ना केवल अपने लिए बल्कि बाकियों के लिए भी बहुत घातक होता है। इसलिए इसमें से माइनस कर दीजिए अहंकार को, प्रेम अपने आप प्लस होना शुरू हो जाता है। सुंदर साथ जी, हे तो डिन्यू पाण ही, क्या कह रहे हैं ये, ध्यान से सुंदर साथ जी, सिंधी में क्यों लिख दिया? श्री सिंधी कहते हैं खिलवत परिक्रमा सागर सिंगार का भी उपसंहार, यानी कि मैक्सिमम ज्ञान आ चुका है उसके बाद सिंधी आई है, इसलिए सिखा रहे हैं। पहले क्यों नहीं लिखा? ये कहते हैं ये संपूर्ण ज्ञान, मारिफत की किताबें भी उतर चुकी हैं, ये संपूर्ण ज्ञान आपका ही दिया हुआ है, यानी कि ये सारी जो बातें हैं आपने डिन्यू दिया है, आपका दिया हुआ है, ये सारा कुछ आप ही पाण होता है, आप ये याद रखेंगे। आप बहुत बार आएगा मेरे पिया के लिए, ये सारा दिन दीना है आपने, डिन्यू है, गालियों मुँह के करण कहते हैं किस लिए, इसका कारण क्या है। ये बहुत सुंदर है सुंदर साथ जी, मैंने भी ये अभी पढ़ी ये बात, इतनी प्यारी। कहते ज्ञान का पर्पस क्या है? ज्ञान का पर्पस अहंकार नहीं है। पहले तो कहते हैं ना, पहले तो वाणी पढ़ के ईमान आ जाए, ईमान आ गया ना उसके बाद आएगा समर्पण, है ना। कहते पहले तो ये पता लग जाए कि ये जो ज्ञान मैं ले रही हूँ ये है किसका, ये मेरा नहीं है। अगर मेरा है, अगर ऐसा हल्का सा भी अंदर थोड़ा सा भी वो होता है तो अहंकार का नाग फन फैला के खड़ा हो जाता है। ये बिल्कुल ना हो, फिर अगले स्टेप पे जाएँगे सुंदर साथ जी। पहले तो इसको हटा दीजिए कि, और पूरी तरह से दिल में ये बात उतर जानी चाहिए कि ये ज्ञान मेरा नहीं है, ये मेरे धनी का है। किसी के भी मुखार बिंद से निकल रहा हो, जहाँ से जो बात प्यारी लगे मेरे पिया की, क्योंकि वो मेरे पिया का ज्ञान है, वो ले लीजिए। कोई तन मत देखिए सुंदर साथ जी, जहाँ से ये इन स्थान से हैं, ये इनसे बिलोंग करते हैं, इनके हम, इनको हम पसंद नहीं करते, इनके हम खिलाफ हैं, नथिंग। धो दीजिए जी ये सारी प्री एजम्पशंस को अपने दिल से दूर करके फिर सुनिए सुंदर साथ जी, किसी के भी मुख से सुनिए, पिया की प्यारी बात आ रही है ना, दिल में ग्रहण कर लीजिए। और ये जो भी बोल रहे हैं सब मेरे पिया का ज्ञान है, ये हंड्रेड परसेंट पक्का कर लीजिए। किसी तन को पूजना नहीं है क्योंकि वो उनका ज्ञान नहीं है। आप समझ रहे हैं ना सुंदर साथ जी, जिसका ज्ञान है उसको पूजिए। ये पिया ने बताया, खुद बता रहे हैं, ये संपूर्ण ज्ञान इंद्रावती जी कह रही हैं आपका दिया हुआ है। और इनको कह कौन रहा है, जिनको Prannath की शोभा मिली है, अक्षरातीत की शोभा मिली, आज नहीं बल्कि आठवीं, जब सातवां दिन होगा, आठों बहिश्तों में कायम होंगे, तब भी ये जीव जो इनके साथ हैं Rajji का स्वरूप धारण करके बैठेंगे सत स्वरूप के निर्मल चैतन्य में। सुंदर साथ जी, हम सबको पता है वो बात बोल रही हैं, कोई ऐसे ही नहीं हमारे जैसा उठ के नहीं बोल रहा, कोई वाणी उतरी है सुंदर साथ जी, उस धाम हृदय से पिया ने उतारी है। तो सोचिए इंद्रावती जी ये कह रही हैं, कितनी विनम्रता से कह रही हैं कि ये संपूर्ण ज्ञान आपका दिया हुआ है, ये पूरी वाणी उतर गई। आज वाणी तो नहीं उतर रही, आज तो उसकी व्याख्याएँ हो रही हैं ना, आज तो प्रवचन हो रहे हैं, चर्चा हो रही है सुंदर साथ जी। तो ये कहते हैं ये वाणी उतरी भी आपकी है सारी, तो मूल तो यही है ना। तो हम किसी भी तन को, पॉइंट टू बी नोटेड, मैं ये नहीं कह रही मेरे सतगुरु को पूजिए ना, किसी भी तन को नहीं पूजना है, क्योंकि ये ज्ञान उसका है, तो उसको पूजिए सुंदर साथ जी, मूल स्वरूप को पूजिए। उसकी पूजा है क्या? वो कहता है मेरी पूजा अर्चना मेरे से बातें हैं, बस मेरे से बैठ के दो घड़ी बात कर ले तो ये है मेरी, मुझे तेरे से कोई पूजा नहीं चाहिए। पति नहीं कहता कि मेरी तुम ऐसे ऐसे करके तुम मेरी आरती उतार लो या मेरी पूजा अर्चना कर लो, बैठ के दो मीठी बातें मेरे से कर लो, वो सब पूरा हो जाएगा सुंदर साथ जी।
तो किसी की भी, किसी को अक्षरातीत बना के, क्योंकि इनके अलावा, Prannath जी के अलावा किसी को शोभा मिली नहीं है। ये अक्षरातीत बना के पार ब्रह्म जानकर, Prannath जानकर किसी को नहीं पूजना, क्योंकि किसी के भी मुख से वो बातें निकल रही हैं, मूल स्रोत उसका क्या है, मेरे धनी है। तो धनी जी से बात कीजिए, बस इतना चाहिए उनको, किसी की पूजा नहीं कीजिए। गालियों, अब कहते हैं ये तो पता लग गया कि ये ज्ञान है किसका, डिन्यू आपका दिया हुआ है सारा, ठीक है। अब ये बहुत प्यारा है सुंदर साथ जी, जिस दिन मुझे नहीं पता था सिंधी में इतनी सुंदर चौपाइयां लिखी हुई हैं। गालियों मुँह के करण, इसका पर्पस क्या है? कहते क्योंकि आपका मेरे से बातें करने का दिल करता है, मेरे से बातें करने के कारण, ये गालियों गल करने के कारण आपने ये ज्ञान मुझे दिया है। ये देखिए, ये संपूर्ण ज्ञान आपका दिया हुआ है। पहले तो ये श्योर है, किसी के अंदर से भी पिया का आ रहा है तो वो दे रहे हैं, कोई नहीं दे रहा। तो उसके बदले में, उसके एवज में हम क्या कर सकते हैं, उनको पूजने की बजाय पिया से कहते क्यों दिया आपने मुझे, हमें किसी के भी मुख से कोई भी बीच में उन्होंने वो बनाया हो, सुंदर साथ जी कारण बनाया हो, इनके मुख से मिलेगा, ये कड़ी बनेगी, कड़ी को नहीं पूजना बैठ के। सुंदर साथ जी कहते हैं क्यों आपने किसी के भी मुख से कहलवाया, या फिर मुझे पता लगा, यहाँ तो इंद्रावती जी कह रही हैं ये तो वाणी उतरी है ताकि आप मुझसे बातें कर सकें। ये पर्पस अगर हमें श्री मुखवाणी का Taartam ज्ञान का पता लग गया, क्यों लिख दिया सुंदर साथ जी, इंद्रावती जी ने इतनी बड़ी बात लिख दी है कि Taartam वाणी का मेन उद्देश्य ब्रह्म सृष्टि के लिए क्या है, मेरे से बातें करना मेन उद्देश्य है। यदि हमने उनसे बातें ही नहीं की तो पर्पस फुलफिल नहीं हुआ। सुंदर साथ जी पढ़ पढ़ के सबको सुना भी दिया चाहे, पढ़ पढ़ के जीवन में भी नहीं उतारा, सुनाते ही रह गए या फिर सुनते ही रह गए या डिस्कशन ही करते रह गए, जीवन ट्रांसफॉर्म नहीं किया, धनी से बातें नहीं की। गालियों मुंह के कारण कहते हैं मेरे से बातें करना आपका मेन पिया का लक्ष्य देखिए कितना सुंदर है, और हमारे लक्ष्य देखिए, कभी-कभी तो इसलिए पढ़ते हैं कि सुनाना है, कभी-कभी इसलिए पढ़ते हैं कि डिस्कशन करनी है सुंदर साथ के साथ, इसलिए चलो दो चौपाइयां पढ़ लेते हैं। इसका उद्देश्य वो नहीं है, इसका उद्देश्य धनी जी से बातें करना है। कितना प्यारी बातें इंद्रावती जी, सुंदर साथ जी ऐसे कोई मंत्र नहीं बताती वो कि ये चार चीजें बोलना पिया वश में हो जाएंगे, एक एक बात में वशीकरण मंत्र का गुज भेद छुपा हुआ है, ऐसे वश में कर सकते हो पिया को।
एक एक बात उन्होंने खोल खोल के रखी हुई है यहाँ पे, ताकि ये ज्ञान इसलिए हम तक भी क्यों पहुँच रहा है सुंदर साथ जी, किसी भी मुख से पहुँच रहा हो, कोई भी माध्यम बन रहा हो, डजेंट मैटर, पिया माध्यम बना रहे हैं उनको, क्योंकि वो आपसे बातें करना चाहते हैं। आप उन कड़ियों को छोड़ दीजिए, उनका पर्पस समझ लीजिए, उनके दिल की बात समझ लीजिए कि वो क्या करना चाह रहे हैं। हम उन्हीं माध्यमों को पकड़ के बैठ जाते हैं कई बार। मेरे धनी के दिल की बात समझिए कि वो आपसे बातें करना चाह रहे हैं। कहते हैं पण जासी दिए ना इश्क, ये ब्रह्मवाणी ज्ञान तो आपने दे दिया पिया जी, इसका पर्पस भी पता है कि आप मुझसे बात करना चाह रहे हो, पर मैं ये पूरी ब्रह्मवाणी पढ़ भी लूं, इसका पर्पस भी, इसका उद्देश्य, इसका लक्ष्य भी मुझे समझ में आ गया, पर जब तक आप इश्क नहीं दोगे धनी, जब तक इश्क नहीं दोगे, दर खुले, दरवाजा खुलेगा नहीं। ना रे वरण, वरण जिसका वरण किया जाता है अपने वर का, सुंदर साथ जी प्रियतम का कहते हैं, तब तक दरवाजा परम धाम का, प्रियतम के हृदय तक जाने का दरवाजा खुलेगा नहीं तब तक, जब तक आप सारा कुछ इसमें आप ही आपका है। यदि आप देखोगे संपूर्ण ज्ञान आपका दिया हुआ, क्यों दिया? आप बातें कर सके। मेरे दिल में तो इच्छा ही नहीं आती पिया, आप मूल स्वरूप के हृदय में इच्छा आती है, तभी ये हो पाता है। आपके दिल में मेरे से बातें करने की इच्छा आती है, तब मुझे इधर उधर से अभी क्यों सुनना शुरू हुआ, इतने साल बीत गए इसी जीवन में ही, इतने वर्ष बीत गए, क्यों हमें ये ब्रह्म ज्ञान ब्रह्मवाणी तो कब से खुली हुई है, घरों में भी आ गई हैं, पढ़नी भी शुरू कर दी हैं, टीके भी हो चुके हैं, क्यों हमने उनसे बातें करनी शुरू नहीं की? क्यों ये ज्ञान इधर से भी इधर से भी, हमारे भी स्पीकर लगा दिए, बाजे बजावन हार सारे सेवा कर रहे हैं हमारी। क-, मोबाइल खोलिए उसमें यूट्यूब चलता है, लैपटॉप खोलिए, टीवी खोलिए, जाइए आश्रम में जाइए, मंदिर में जाइए, हर तरफ से। अब क्यों हो रहा है? क्योंकि आप मुझसे बातें कर सकें, आपके हृदय में ये इच्छा आ गई है। सुंदर साथ जी ये हमारे लिए लिखा है, उनकी तो कब से बातें हो रही हैं, उनकी तो हफ्ते से बातें हो रही हैं, अंदर बैठ गए हैं। बहुत सुंदर स्वामी जी ने एक जगह लिखा है, मुझे भूल जाता है लिखते कहाँ है। कोई भी चौपाई खोलती हूँ आज पिया यही देने वाले हो, कोई भी चर्चा सामने आती है आज यही हुक्म होगा आपका, यही सुनना है। उसमें बताते हैं, कहते हैं इंद्रावती तो पा चुकी, वकील कौन होता है? बड़ा सुंदर स्वामी जी ने अपनी चर्चा में उसमें बताया, कहते हैं कि ये जो एक नेता होते हैं ना, गरीबों के नेता होते हैं, कम्युनिस्ट या कुछ बोलते हैं उनको, कहते हैं वो घरों में बहुत अमीर होते हैं, मतलब इतने अमीर होते हैं, करोड़ों अरबों खरबों पति होते हैं, पर वो रिप्रेजेंट किनको कर रहे हैं? गरीबों को। तो वो क्या कहेंगे कि जब वो अपना, अ, व्याख्यान देंगे तो कहेंगे हम गरीबों की नहीं सुनी जाती, हम गरीबों की ये भी पूरा होना चाहिए। वो तो गरीब है ही नहीं, हम गरीब क्यों कह रहे हैं? क्योंकि रिप्रेजेंट गरीबों को कर रहे हैं वो। तो इंद्रावती जी गरीब नहीं है सुंदर साथ जी, भरपूर हैं वो, तो पूरा का पूरा प्रियतम मिला है उनको। तो रिप्रेजेंट, स्वामी जी ने बहुत सुंदर एग्जाम्पल दिया, ये कहते रिप्रेजेंट वो सिंधी में किसको कर रही हैं? हम गरीबों को, दर्शनों से गरीब बैठे हैं, इसलिए बार बार कहती हैं कि पिया मुझे दीदार दो, उनको तो मिल चुका है, रेप-, मेरी रिप्रेजेंटेटिव बन के, मेरा वकील बन के खड़ी हैं कि मुझे दर्शन दो, मतलब इनको दो जो मेरे साथ बारह हजार लगाई हैं आप, मुझसे बातें कर सके, हमें सिखापन दे रही हैं, ज्ञान पूरा पिया आपका दिया हुआ, आपके दिल में इच्छा आई है कि मुझसे बातें करो, इसीलिए ये ज्ञान भी मिल रहा है। सुंदर साथ जी कभी इधर से कभी उधर से ना पकड़िए किसी को भी, मूल स्वरूप के हृदय की इच्छा तक पहुँच जाइए, गोल रखिए अपना, इधर उधर पेड़ पौधे माध्यम नहीं देखने हैं। तीर पे ही, कमान पे ही नजर रह गई, अगर चिड़िया की आँख पे नजर ना हुई, तीर को ही देखते रह गए कि ये तीर भेदेगा उसको, ये तन से जुड़ जाएँ, ये कमान मेरे भेदने में मदद करेगा। नहीं सुंदर साथ जी, सारे माध्यम पिया जी ने बनाए हैं, जुड़ना है तो उससे जुड़िए, लक्ष्य से। आपके दिल में ये आया, आप मुझसे बातें कर सकें, आप मुझे इश्क नहीं देंगे तब तक नहीं पहुँच सकते हम। सारा कुछ तू ही तू, ये हमें सिखा रही हैं। बात पिया की कह के हमारा वकील हमें सिखा रहा है कि तुम्हें करना क्या है, समर्पित हो जाना है। जब तक आप ही आप, तू ही तू नहीं आ जाता तब तक बहुत मुश्किल। पहला स्टेप है ये सुंदर साथ जी, ज्ञान आपका दिया हुआ, आप इसीलिए दिया, इसका लक्ष्य क्या, इसका पर्पस, इसका उद्देश्य क्या, कि आप मुझसे बातें कर सकें। ऐसे वांगमय कलेवर के दर्शन ऐसे करना सुंदर साथ जी आज से, कि मैं धनी से बातें चार करने बैठी हूँ आज। वाणी की इतनी चौपाइयाँ मुझे पढ़नी है, वो पीछे रह गई वो बातें, सिंधी में आके वो बातें नहीं करनी आप।
बहुत ऊँचे उठ के सिंधी में बात करनी है पिया जी से। हमारी वकील बन के खड़ी हो तो शर्म ना आए उनको कि मेरे पीछे ये क्या लगी हुई है, मेरे पीछे। वकील को शर्म ना आ जाए कि इतने गुनाहगारों को बचाऊं कैसे। अब बहुत ऊँचा लेवल पे उठ के सिंधी पे आना है सुंदर साथ जी। जब तक आप मुझे इश्क नहीं देंगे, उनको मिल चुका है, हमारे लिए बोल रही हैं, परम धाम का दरवाजा इनके लिए कैसे खुलेगा पिया जी, आपके दिल का दरवाजा कैसे खुलेगा इनके लिए। ये देखिए नीचे लिख ही रहे हैं भावार्थ में स्वामी जी लिखते हैं, श्री महामती जी को इश्क प्राप्त ही है, तभी तो हब्सा में उन्होंने अपने प्राण प्रियतम को पा लिया। इस चौपाई में सुंदर साथ को, यानी हमको भी नहीं, मुझे सुंदर साथ जी, हर कोई पर्सनल लेके चले, मेरी निस्बत पिया जी से है, मेरे लिए लिखा गया है। परोक्ष रूप से देखिए, प्रत्यक्ष पिया को कह रहे हैं वैसे, पर बात हमें बताई जा रही है। ये शिक्षा दी गई है कि केवल शब्द ज्ञान को ही अंतिम उपलब्धि ना समझें। ये ज्ञान भी उनका है पर ये अंतिम उपलब्धि नहीं, क्योंकि इश्क जब तक नहीं आएगा नहीं खुलेगा दरवाजा। अंतिम उपलब्धि नहीं समझें, बल्कि प्रेम मार्ग का अवलंबन करें, तभी युगल स्वरूप और परम धाम का दर्शन हो सकेगा। जो जो चर्चा सुनाते हों सुंदर साथ जी, जो जो शब्दों को ग्रहण करते हों, साथ में प्रेम होना बहुत जरूरी है। ये उपलब्धि तो है पर अंतिम उपलब्धि नहीं है। अहंकार साथ में जुड़ गया, हमने सुनाया हमारी सेवा कीजिए, जो जो सेवा कराते हो सुंदर साथ जी, बी वेरी वेरी केयरफुल, क्योंकि ये सुनाने वाले का ज्ञान नहीं है। तो सेवा भी होनी चाहिए तो उसकी नहीं उसकी होनी चाहिए सुंदर साथ जी, उसके हृदय के अंगों की सेवा होनी चाहिए, कभी पर्सनल सेवा नहीं करवानी चाहिए। ये ज्ञान सुनाने के बाद जो दो बूंद पिया दिया करते हैं, ई हाल डिन्ने धनी मुँह के, क्या कहते हैं ये जो हाल, ई हाल, ये हाल हमारा या पर, परिस्थितियाँ, दशा, ये दशा लिखा है बहुत सुंदर। आपने कहते हैं क्या कर दिया, धनी मुँह के मतलब मुझके, मेरे हाल को, मेरे हाल को कैसे दे दिया है आपने, जी गभुरानी मत, मत क्या होता है बुद्धि, मति बुद्धि, गभुरानी मतलब गर्भ में, गभुरानी मतलब बालक जैसी। कहते हैं आपने मेरी बुद्धि की स्थिति ऐसी कर दी है जैसे एक बालक की बुद्धि होती है।
बालक की बुद्धि का मतलब क्या है देखना, आगे बहुत बहुत सुंदर बताया हुआ है। जा तो इश्क ना आइयो, जब तक आपका इश्क, आपका इश्क मेरे अंदर नहीं आ जाता, ता कुछा थी सो भत। कहते सो भत मतलब सौ प्रकार से, सौ प्रकार से सैकड़ों बातें करते रहो, जब तक आपका इश्क अंदर नहीं आता तब तक बातें ही बातें रह जाएँगी, अंदर की वो प्रवाहित नहीं होगा सुंदर साथ जी, जो हो जाना चाहिए, जो एक्टिवेशन प्रवाहित की, जो रुका पड़ा है ना प्रेम का झरना आने को आतुर है, वो नहीं हो पाएगा। केवल और केवल ज्ञान में नहीं, ज्ञान उपलब्धि है पर वो केवल उतनी ही उपलब्धि नहीं चाहिए, उससे आगे बढ़ना है सुंदर साथ जी। और वहीं रुक जाया जाता है यदि अहम आ गया तो समझिए आगे बढ़ ही नहीं पाएँगे, क्योंकि अहम और प्रेम इकट्ठे नहीं रह सकते। ये प्रॉब्लम है, जहाँ अहम हो वहाँ प्रेम आ नहीं सकता। शुद्ध प्रेम जो होता है ना, उसमें अहम नहीं हो सकता कि मैं हूँ, मैं भी कुछ हूँ, मैं ही सब कुछ हूँ, प्रेम नहीं आएगा सुंदर साथ जी। तू ही तू, यही पूरा वशीकरण करण मंत्र में आप देखें ना, यही बताया हुआ है। आपने किया पूरी सिंधी, जैसे नचाओगे वैसे नाचूँगी, जैसे तरसाओगे वैसे तब मैं तड़पूँगी, मेरी तड़पने की भी मेरे अंदर वो नहीं है कैपेसिटी, आप करोगे तो मैं करूँगी। तू ही तू ही तू ही तू ही वशीकरण मंत्र है ये सुंदर साथ जी। इसको अंदर जीवन के उतार लीजिए, आ जाएँगे धनी जी। बार बार आपने ऐसा किया पिया, आपने दिया, आपका ये पर्पज आप कर रहे हो, आप खेल में लाए, आप ज्यों जानो त्यों रखो, आप जैसे रखते हो मैं उस हाल में खुश हूँ। ये वशीकरण मंत्र है पिया जी को जीत लेने। कहते हैं हे धनी, आपने मेरी बुद्धि की स्थिति ऐसी कर दी है जैसी एक बालक की बुद्धि होती है। जब तक इश्क नहीं आ जाता, बालक क्या होता है, बोलता रहता है, बोलता रहता है, उसको आधी चीजें पता भी नहीं होती, बोलना शुरू करता है ना, नया नया बोलना शुरू करता है, उसको पता भी नहीं होता मैं क्या बोलता जा रहा हूँ, वो बस बोलता रहता है। उसको, उसको है कि बस मैंने नया नया सीखा, मैं बोल लूँ। ये होती है बालक की बुद्धि। पर कहते हैं जब तक वो सेंसेस अंदर नहीं आ जाते, प्रेम के सेंसेस, तब तक मैं बातें करती रहूँगी, पर वो परम धाम का दरवाजा नहीं खुल पाएगा मेरे लिए। इस चौपाई में परोक्ष कथन द्वारा, इनडायरेक्ट ही हो रहा है सिंधी में, बहुत कम डायरेक्ट बातें की गई हैं, सारी बातें इनडायरेक्ट रूप से हमें ही बताई हुई हैं सुंदर साथ जी। चाहे पिया इंद्रावती जी को कह रहे हो, चाहे इंद्रावती जी धनी को कह रही हूँ, सुना दोनों हमें ही रहे हैं कि तुम कुछ कर नहीं रही हो, हम सुंदर साथ को मुझे ये शिक्षा दी गई है कि प्रेम के अभाव में केवल शुष्क ज्ञान से हृदय भी शुष्क हो जाता है और शब्दों की झिक झिक में अध्यात्म के चरम लक्ष्य से भटक जाता है। इसलिए अपने हृदय में प्रेम का रस प्रवाहित करने के लिए प्रियतम से चाहना करनी चाहिए कि रोज धनी से कहिए मेरे हृदय में प्रेम का रस प्रवाहित हो। और अगर कुछ ऐसा खुद फील कर पाते हैं सुंदर साथ जी, खुद यदि विवेक दृष्टि है और कुछ किया भी है तो फील कर पाते हैं कि ये नहीं होना चाहिए था, उसका पश्चाताप कर उसको ठीक कर आगे बढ़ना चाहिए और रोज इस अहंकार को धकेलना चाहिए। और जैसे जैसे प्रेम प्रवाहित होगा वो अपने आप ही धकेलता चला जाएगा अहंकार को दूर। हम बातों के जाल से ऊपर उठें, परम लक्ष्य को प्राप्त करें सुंदर साथ जी। और किसी को भी कहीं से भी पिया की पहचान लीजिएगा बस। जैसे जैसे कैसे सुंदर साथ जी इधर से भी ब्रह्मवाणी सुन रही है, इधर से भी, इधर से भी, इधर से भी, कैसे पहचाने? इतना सुंदर साथ कहते इतना समय नहीं है सबको सुन पाए, बस ब्रह्मवाणी से जुड़ जाइए, वो विवेक दृष्टि वो चक्षु खोल देगी, आपको पता लगेगा कि कहाँ पर प्रेम का रस प्रवाहित एक्चुअली में हो रहा है। You will have that decision power in yourself. कैसे आएगी वो? केवल और केवल ब्रह्मवाणी प्रदान करती है, आपको पता लगेगा ये उतर के बोल रहे हैं या फिर ये ऊपर ऊपर से बोल रहे हैं। और जितना डीप आप ब्रह्मवाणी से उतरते जा रहे हैं, यू कैन सेंस दैट कि कितनी डेप्थ से ये बातें भी आ रही हैं। This happens, this actually happens. माठ करे पढ़ ना सगा बंधा जा। अरे वाह सुंदर साथ जी, इतना सुंदर, इतनी प्यारी सिंधी है। कहते हैं माठ करे मैं चुप करके भी नहीं बैठ सकती, बंधा जा बोले, आपने बांधा हुआ है मुझे कि बोलने से बंधी हुई हूँ क्योंकि बुलवाना है आपने, मैं चुपचाप बैठ नहीं पा रही हूँ, मुझे बोलना पड़ेगा, मैं बैठना चाहूं भी तो बैठने नहीं देते आप, क्योंकि आपने सेवा दे रखी है ये बोलने की, बोलना पड़ेगा क्योंकि सुंदर साथ तक पहुंचेगा कैसे नहीं तो। सब जाणे थो रूहजी, आप मेरे दिल की ये बातें भी आप जानते हो।
कि मैं चाहूं भी तो चुप नहीं रह सकती, मैं चुप बैठना भी चाहती हूँ तो आप मुझे बैठने नहीं देते हो, बुलवाते हो मुझसे सुंदर साथ तक पहुंचाने के लिए। इंद्रावती जी कह रही हैं ये सब जाने थो रूह थी, सब जानते हो आप मेरी आत्मा के अंदर की बातें। चुआ कुजाड़ो दिल खोले। अब बताओ सब जानते हो तो इसके बाद भी दिल खोल खोल के कैसे बताऊं और क्या बताऊं जब तू जानता है सारी। यही घटाइए सुंदर साथ जी, सतगुरु के अंदर भी पिया की बैठक, Prannath जी आज भी विराजमान है। क्या मुंह खोल के कहते, क्या दिल खोल खोल के बताऊं। इंद्रावती जी कह रही हैं, ये हमें कह रही हैं सुंदर साथ जी। हम भी जाते हैं पन्ना जी, लगता है दिल में बोलेंगे, मुख से ना भी बोले, बोलेंगे तो धनी को पता लगेगा कि ये करना है, उनको थोड़ी ना पता है सुंदर साथ जी। हमें ये नहीं समझ आती ये जो मेरे हृदय में बात आई है इसका मूल कहाँ है, इसका मूल उसके दिल से ही तो आया है। मेरी क्या औकात कि ये बात भी मेरे दिल में आ जाए। उसने उपजाया और उसी को जाके बता रहे हैं। हंसता होगा सुंदर साथ जी, अरे तुझे अभी तक नहीं पता ये बातें तेरे दिल में आती कहाँ से हैं, अभी तक तुझे स्रोत पता नहीं लगा, मूल सोर्स तुम्हें पता नहीं लगा कहाँ से आ रही हैं, फिर मुंह खोल खोल के दो दो घंटे बता रही हो मुझे बैठ के। सतगुरु के पास जाके पूरा पूरा दिन हम इधर की बातें भी बताते हैं, उधर की भी बताते हैं, क्या उसको सामने जीव ये शो करता है मुझे कुछ नहीं पता, क्योंकि परीक्षा हमारी होती है, कसौटी हमारी होती है सुंदर साथ जी। हम बताते हैं उनको जा जा के इधर ऐसा हो रहा है, इधर ऐसा हो रहा है, हमें लगता है उसको पता ही नहीं है, क्योंकि वो जीव का आड़ा लेकर बैठा है। समझ जाइए सुंदर साथ जी, सब पता है उनको, एवरीथिंग, क्योंकि उसी के मूल स्वरूप का दिल वहीं प्रेरणा दे रहा है और ये सब हो रहा है। उनको पहले पता लगता है फिर होता है, और हम जाके उनको पूरी सूचनाएं देते हैं कि ऐसा ऐसा, ही नोज एवरीथिंग। हंसता होगा अंदर वो बैठा हुआ सुंदर साथ जी कि इनको अभी भी वाणी पढ़ के समझ नहीं आई कि मैं कौन हूँ, इनको टीके पढ़ के समझ नहीं आई मेरे अंदर क्या चल रहा है, कि तुम बताओगे मुझे आकर। बहुत ध्यान दीजिएगा, जब बात हो भी सतगुरु से कभी तो सिलेक्टेड कंटेंट होना चाहिए हमारा, जो आत्मा की कोई बात पूछना चाहते हैं। और मैंने तो नोटिस किया है, चाहे उनसे पूछो या ब्रह्मवाणी से पूछो या जाहिरी ना भी पूछो, वाणी से बात कीजिए, पिया से बात कीजिए, अपने अंदर बैठे धनी से बात कीजिए, जवाब मिल जाते हैं। चाहे इधर से इधर से वाणी खोलेंगे, एनीथिंग, कोई भी रास्ता वो अपनाए, पर आपको आंसर जरूर दे देंगे। बोलो श्री Prannath प्यारे की जय।
बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी। मुझे क्षमा कीजिएगा, कोई भी त्रुटि हुई हो तो कृपया छोटी सी एक सखी जान के क्षमा कीजिएगा, जिसने अभी अभी शुरू किया है वाणी मंथन, कुछ नहीं आता। प्रणाम जी।